Hi guys, this is Doctor Rashmi again. Welcome back to my channel. Friends, आज हम बात करेंगे डार्क टैंड Dull Skin को फेयर करने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। मैं आपसे कोई फेक प्रॉमिस नहीं करूंगी। जैसा बताया जाता है कि बहुत डार्क स्किन रातों रात गोरी हो जाती है। फ्रेंड्स, सारे कॉम्प्लेक्शन अच्छे होते हैं, लेकिन हाँ, आपकी स्किन अगर सन डैमेज हो गई है या उसमें एक्ने स्कार आ गए हैं या एलर्जी के कारण दाग धब्बे हो गए हैं तो डेफिनेटली होम्योपैथिक मेडिसिन काम करेगी और आपके स्किन को एक से दो टोन फेयर करेगी। साथ ही अगर आपको रिंकल्स भी आ रहे हैं तो ये उन्हें भी दूर करेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव एंड यूज़फुल होने वाला है। अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है इसे लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि क्यों हमारी स्किन डल हो जाती है, टैंड हो जाती है या फिर मुरझाई हुई सी क्यों होती है। तो फर्स्ट मेजर कॉज है सन एक्सपोजर। अगर आप बहुत ज़्यादा सन एक्सपोजर में रहते हैं तो आपकी स्किन टैंड हो जाती है, डल हो जाती है। सेकेंड कॉज है पॉल्यूशन। अगर आप बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन में रहते हैं, बहुत ज़्यादा आपका जॉब ऐसा है या काम ऐसा है कि आप बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड एरिया में रहते हैं तो धीरे-धीरे आपकी स्किन डल होने लगती है। थर्ड कॉज की बात करें तो वो है स्ट्रेस। अगर आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, बहुत ज़्यादा तनाव में रहते हैं और आपकी नींद बहुत कम है, आप आठ घंटे से भी कम सोते हैं, तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है आपकी स्किन की डल होने की, मुरझाई हुई सी रहने की। अ, बात करते हैं नेक्स्ट कॉज की, तो आपकी अगर डाइट, डाइट में प्रॉपर न्यूट्रिटिव थिंग नहीं है, आप बहुत ज़्यादा ऑयली स्पाइसी चीज़ अपने डाइट में लेते हैं तो आपकी स्किन डल सी, मुरझाई हुई सी लगने लगती है। बात करते हैं नेक्स्ट कॉज की, तो वो है एजिंग। अगर आपकी एज बढ़ रही है या आप थर्टी प्लस होते जा रहे हैं, आपकी और एज बढ़ते जा रही है, तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है आपकी स्किन से पानी की आ, कमी होने की और उसके साथ ही आपकी स्किन काफ़ी डल लगने लगती है। नेक्स्ट कॉज की बात करें तो वो है लीवर से रिलेटेड डिसऑर्डर। अगर आपका लीवर ठीक नहीं है या आपका पेट साफ नहीं होता, पेट से संबंधी आपको कोई समस्या है, तो भी आपकी स्किन डल सी, मुरझाई हुई सी, डार्क सी दिखने लगती है। तो फ्रेंड्स, ये रहे इसके कॉजेस। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की। होम्योपैथिक मेडिसिन में जो फर्स्ट मेडिसिन है वो है Iodum 1m। Iodum बहुत अच्छी मेडिसिन है Dull Skin में जान डालने के लिए, उसे चिकना बनाने के लिए, स्मूथ करने के लिए और साथ ही आपके स्किन में अगर रिंकल्स है तो ये उसे भी दूर करेगी और आपके स्किन को एक से दो टोन फेयर करेगी। आपको इसे लेना कैसे है? 15 डेज़ में केवल एक बार लेना है, एक बार ही इसका सेवन करना है। अगर आप डाइल्यूशन लेते हैं तो डायरेक्टली आप टंग पे लीजिए दो बूंद इसके हर पंद्रह दिन में। कम से कम छः महीने तक आप इसे कंटिन्यू करिए। आप देखेंगे कि एक से दो महीने में ही आपका स्किन एक से दो टोन लाइट हो गया है और आपके दाग धब्बे गायब हो चुके हैं, आपकी स्किन स्मूथ हो गई है। बात करते हैं सेकेंड मेडिसिन की, तो सेकेंड मेडिसिन मदर टिंचर का मिक्सचर है बर्बेरिस एक्विफोलियम क्यू और सरसापेरेला क्यू। इन दोनों को आप थर्टी थर्टी एम एल मार्केट से परचेस करिए, सील्ड पैक लीजिए और एक खाली स्टेराइल बॉटल में इसे मिक्स करिए। ये जो मिक्सचर है या मदर टिंचर का जो मिक्सचर आपने प्रिपेयर किया है, इसे ट्वेंटी ड्रॉप्स लेना है आधे कप पानी में दिन में तीन बार। इसे भी आप तीन महीने कम से कम कंटिन्यू करिए। आप बिल्कुल अपने फेस पे, अपने चेहरे पे, इवन आपके पूरे ओवरऑल बॉडी पे चेंजेस देखेंगे कि वो काफ़ी अच्छी हो गई है। थर्ड मेडिसिन की बात करें तो ये एक, आप इसे लोशन कह सकते हैं या एक्सटर्नली अप्लाई करने का एक मदर टिंचर है, बर्बेरिस एक्विफोलियम। होम्योपैथी जगत का काफ़ी जाना माना मदर टिंचर है और ये बहुत अच्छा होता है आपके स्किन को स्मूथ करने के लिए, लाइट करने के लिए, इवन आपके में एक्ने भी है तो ये उसे भी दूर करेगी। तो फ्रेंड्स, इसे अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप डायरेक्टली अपने फेस पे लगा सकते हैं और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप ग्लिसरीन या गुलाब जल के साथ भी इसे मिक्स करके अपने फेस पे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रही होम्योपैथिक मेडिसिन। आई होप एक से दो महीने में आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, लाइटर हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी, खिली खिली सी लगेगी। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी दी हुई जानकारियाँ अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching.